हेलो नमस्कार दोस्तों, RAVI ONLINE CLASSES में आपका स्वागत है। आज फिर से देखेंगे हम लोग बिहार बिजली विभाग के मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर 10 SK Jha sir द्वारा करवाया गया। पूरे 100 क्वेश्चन देखिएगा दोस्त, तब मजा आएगा। आप कितना स्कोर करते हैं वो बताइएगा। पहला क्वेश्चन है, देखो इस बूढ़े व्यक्ति को बुढ़ापे में बाल रंगवाकर ऐसा लग रहा है जैसा बूढ़ा होने पर भी जवान होने का प्रयास कर रहा है। वाक्य में रेखांकित अर्थ के लिए सही लोक लोकोक्ति को लोकोक्ति क्या होगा? तो देखिए, अगर कोई बूढ़े व्यक्ति बाल रंगवाकर ऐसा लग रहा है तो बूढ़ा होने पर भी जवान लग रहा है। जैसे हमारे बच गए बैल, बैल को सींग काट देने से वह बछड़ों की तरह जवान लगता है, तो क्या होगा? सींग कटाकर बछड़ों में मिलना, ऑप्शन नंबर ए होगा। विख्यात कोमा स्मृत शब्द का क्रमशः उचित विलोम शब्द क्या होगा? तो विख्यात का कुख्यात और स्मृत का क्या होता है? विस्मृत होता है, तो राइट ऑप्शन डी होगा। प्रभंजन निम्नलिखित में किस शब्द का पर्यायवाची शब्द है? प्रभंजन निम्नलिखित में किस शब्द का पर्यायवाची शब्द है? तो प्रभंजन का पर्यायवाची प्रवाची शब्द हवा होता है। मैं कौन सा सर्वनाम है? तो मैं पुरुषवाचक सर्वनाम है। मैं कौन सा वाचक सर्वनाम होगा? तो पुरुषवाचक सर्वनाम होगा। सर्वनाम जैसे देखिए, निश्चयवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम शब्द किसी व्यक्ति आदि वस्तु को बोध कराता है वो निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है, सर्वनाम कहलाता है। पुरुषवाचक जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता द्वारा स्वयं के लिए या अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है, जैसे मैं, हम, मुझे, तू, तुम, तुझे, तुम्हारा, वह, वे, उसने, तो पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाता है। निजवाचक क्या होता है? जहां स्वयं के लिए आप अपना आप को शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे अपने आप, स्वतः, तो उसे निजवाचक कहा जाता है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। किसी चार ऑप्शन में कहता है, यहाँ पे क्या भराएगा? लड़की को बुलाओ, तो किसी दूसरी लड़की को बुलाओ, किसी दूसरी लड़की को बुलाओ। दूसरी का अर्थ होता है अन्य।
यशोधरा का संधि विच्छेद क्या होगा? तो यश प्लस धारा क्या होगा? किस शब्द में आ उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? किस शब्द में आ प्रत्यय सॉरी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो राइट आंसर होगा आकर। क्या होगा? आकर। आकर में आ शब्द का उपसर्ग का उपयोग नहीं हुआ है। अर्ध सममात्रिक का छंद क्या है? अर्ध सममात्रिक का छंद क्या है? तो देखिए, चौबीस चौबीस मात्राओं की दो पंक्तियाँ वाले छंद को दोहा कहते हैं। इसमें पहले पहले तथा तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएँ होती है। दूसरे एवं चौथे चरण में तेरह, ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होती है, जिसे दोहा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दोहा। नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप क्या है? नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप क्या है? तो नेता होता है। क्या होता है? नेता। नेत्री शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, इसका पुल्लिंग शब्द नेता होता है। नेत्री शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, नेत्री शब्द स्त्रीलिंग शब्द है और इसका पुल्लिंग शब्द नेता होता है। कर्म धार धारण समास का उदाहरण बताइए। कर्म धारण धार समास का उदाहरण बताइए। तो श्वेतांबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? श्वेतांबर। इंग्लिश देखिएगा। Choose the correct word substitute for the following sentence. कहते हैं सेंटेंस में प्रयोग किया गया कौन सा शब्द होगा? इंग्लिश आप जानते हैं तो मारिएगा। ऑप्शन नंबर बी होगा। बारह के क्या होगा दोस्तों? तो बारह के द डॉग वर्क्स होगा। वर्क्स। इंग्लिश हमको नहीं आता है बाबू, इसलिए आप खाली टिकॉट करते हैं। तो तेरह के क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। चौदह क्या होगा दोस्तों? आप जानते हैं तो बताइएगा। ऑप्शन नंबर ए होगा। पंद्रह, पंद्रह के क्या होगा? तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए यहाँ से हम लोग कंप्यूटर का क्वेश्चन है।
कौन सा इनपुट डिवाइस एनालॉग सूचना को डिजिटल रूप में परिवर्तित करता है, जिसका उपयोग ड्राइंग और इमेज में सुधार या बदलाव करने जैसे बारीक काम के लिए किया जा सकता है? तो डिजिटाइजर, डिजिटाइजर क्या होता है? डिजिटाइजर। डिजिटाइजर को कंप्यूटर के हार्डवेयर पार्ट के इनपुट पेरिफेरल के रूप में जाना जाता है। लेजर प्रिंटर, प्रिंटर की प्रिंटिंग गति को मापने की इकाई क्या है? देखिए, लेजर प्रिंटर, प्रिंटर की प्रिंटिंग गति को मापने की इकाई पृष्ठ प्रति मिनट होता है, पृष्ठ प्रति मिनट। प्रिंटर आउटपुट जो है ना, प्रिंटर आउटपुट एक डिवाइस है, प्रिंटर कागजों पर आउटपुट देता है। आउटपुट के टेक्स्ट दस्तावेज, चित्र या दोनों के संयोजन के रूप में हो सकता है। स्कैनिंग की तकनीकी जो पूर्व निर्धारित स्थान में लगे चेक बॉक्स को पढ़ती है, क्या कहलाती है? तो optical mark reading computer system में डेटा दर्ज करने की एक विधि है, जो होता है ओ O M R O M R इसे क्या कहा जाता है? Optical mark reading, optical mark reading कहा जाता है। निम्नलिखित में कौन सी ओ एस आई परत पैकेट राउटिंग के लिए होती है? तो नेटवर्क परत। दोस्तों, अनुमार्गन नेटवर्क लेयर पर की जाती है, अनुमार्गन नेटवर्क लेयर पर की जाती है। कंप्यूटर नेटवर्किंग के सात लेयर वाले ओ एस आई मॉडल में नेटवर्क लेयर तीसरी लेयर होती है, या तीसरी लेयर होती है, याद रखिएगा, नेटवर्क परत तीसरी, तीसरी लेयर होती है। निम्न में से कौन सा विकल्प लोकल एरिया नेटवर्क और इंटरनेट के बीच बैरियर के रूप में कार्य करता है? लैन का पूर्ण विस्तार है लोकल एरिया नेटवर्क। तो लैन और इंटरनेट के बीच बैरियर के रूप में कौन कार्य करता है दोस्तों? तो फायरवॉल, फायरवॉल। एक फायरवॉल एक प्रकार का सुरक्षा सचेत पर संचेत प्रकार का हार्डवेयर है जो कंप्यूटर और हमारे नेटवर्क के बीच प्राथमिक कार्य के साथ रहता है। इनमें कौन सा एप्लीकेशन एमएस ऑफिस का है? तो एमएस ऑफिस का वर्ड, एमएस एक ऑफिस का क्या है? ऑफिस का वर्ड है, क्या है? वर्ड।
निम्नलिखित विकल्पों में से पेरिफेरल डिवाइस की पहचान करें। पेरिफेरल डिवाइस का पहचान करें। CPU, printer, ALU, spread spreadsheet. तो क्या हो जाएगा? प्रिंटर। क्या होगा? प्रिंटर। निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर डिवाइस पर्सनल कंप्यूटर को डायल अप इंटरनेट कनेक्शन से जोड़ता है? कौन सा हार्डवेयर जो है जो डिवाइस डिवाइस पर्सनल कंप्यूटर को डायल अप इंटरनेट कनेक्शन से जोड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मॉडेम। कौन जोड़ता है? डिवाइस और पर्सनल कंप्यूटर को मॉडेम जोड़ता है। चौबीस देखिएगा, गीगाबाइट इथरनेट के लिए आई ट्रिपल ई मानक क्या है? तो गीगाबाइट इथरनेट के लिए आई ट्रिपल नामक मानक आई ट्रिपल आठ सौ दो दशमलव तीन जेड होता है। यह मानक उन्नीस सौ अंठानवे में अनुसमर्पित किया गया था, अनुसमर्पित किया गया था। और ऑप्टिकल फाइबर ऑप्टिकल फाइबर या तांबे के केबलों पर एक गीगा एक गीगा बिट प्रति सेकंड की डेटा पर दर पर इसे प्रसारित करने की आवश्यकता को निर्देश दिया गया था। ईमेल एड्रेस जैसे same on at the rate example dot com का कौन सा हिस्सा डोमेन नेम कहा जाता है? तो example dot com example dot com को हिस्सा डोमेन नेम के नाम से जाना जाता है। किस प्रकार का वायरस ई एक्स ई फाइलों के साथ संलग्न होकर उसे इन्फेक्टेड या संक्रमित कर देता है और इन्फेक्टेड ई एक्स अन्य फाइलों को भी हमला कर देता है, उन्हें क्या कहा जाता है? तो पैरासिटिक वायरस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो पैरासिटिक वायरस कहा जाता है। हम निम्नलिखित में किस विकल्प की मदद से एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद कर सकते हैं? आप किसकी मदद से एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद कर सकते हैं? तो एम एस वर्ड एप्लीकेशन को बंद करने के लिए हम फ़ाइल मेनू में जाकर, फ़ाइल मेनू में जाकर क्लोज सब मेनू का चयन करेंगे तो एम एस वर्ड एप्लीकेशन बंद हो जाएगा।
क्लासलेस क्लासलेस एड्रेस ब्लॉक के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सही है? दोस्तों, ब्लॉक एड्रेस की संख्या दो का घातांक होनी चाहिए। ब्लॉक एड्रेस ब्लॉक एड्रेस में उसकी घातांक क्या होना चाहिए? तो दो का घातांक होना चाहिए। ब्लॉक एड्रेस एक के बाद एक लगातार होनी चाहिए, एक के बाद एक लगातार होना चाहिए, एक के बाद एक लगातार होना चाहिए। पहला एड्रेस कुल एड्रेस की संख्या से समान रूप में विभाजित होता है, नहीं, पहला दूसरे दूसरे तीसरे चौथा से विभाजित होता है। Option number D right answer होगा। एमएस वर्ड में हैंगिंग इंडेंटेशन क्या है? तो एमएस वर्ड में हैंगिंग इंडेंटेशन क्या है? तो पैराग्राफ की दूसरी और उसके बाद की सभी रो को इंडेक्शन वैल्यू पहली से रो से अधिक होती है। निम्नलिखित इनपुट उपकरणों में किसमें एक छड़ी होती है जो एक आधार पर घूमती है और सीपीयू को इसके कोण या दिशा को रिपोर्ट करता है? तो होता है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक क्या होता है? जॉयस्टिक। निम्नलिखित में किसे भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जाना जाता है? तो आप जानते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान निर्माता का जनक माना जाता है। वो भारत के संविधान के मुख्य वास्तुविद के भी कहा जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान प्रारूप समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। वह स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री थे। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? Doctor B R Ambedkar ji तथा न्याय मंत्री भी थे। उन्हें 1990 में भारत रत्न मरणोपरांत भी दिया गया। और वह एक ऐसा व्यक्ति हैं जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम जानते होंगे, वे भारत के पहले राष्ट्रपति बने थे। वो भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष बने थे। उद्देश्य प्रारूप ने भारतीय राजनीतिक व्यवस्था का आधार बनाया। इसे संविधान सभा में किसके द्वारा पेश किया गया था? उद्देश्य प्रारूप ने भारतीय राजनीतिक व्यवस्था का आधार बनाया। उद्देश्य प्रारूप को किसके द्वारा पेश किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। किसके द्वारा? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, उन्नीस सौ छियालीस को सुनिएगा, उन्नीस सौ छियालीस को उद्देश्य प्रारूप जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किया गया था।
उद्यमिता अवसर उद्यमिता अवसर और सीखने के लिए केंद्र कहे जाने वाले स्टार्टअप उद्वहन सॉरी उद्वहन केंद्र का उद्घाटन भारत की रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन रमन द्वारा किस स्थान पर किया गया? तो मैंगलोर कर्नाटक में। कहाँ किया गया? मैंगलोर कर्नाटक में किया गया। गिर वन्यजीव अभयारण्य कहाँ में है दोस्तों? तो ये हमारे गुजरात राज्य में है। कहाँ में है? गुजरात में। गिर वन राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभयारण्य हमारे गुजरात राज्य में पड़ता है। वर्ष 1915 में महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किस देश से भारत वापस लौटे थे? तो दक्षिण अफ्रीका से। कहाँ से लौटे थे? तो दक्षिण अफ्रीका से। महात्मा गांधी वर्ष 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे। आपको पता है इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था और 30 जनवरी 1948 को उनका निधन हो गया था। अब दक्षिण अफ्रीका से क्यों लौटे? तो वहां महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले के अनुरोध पर वहां से वापस लौट आए थे। राष्ट्रीय वर्षा सिंचित सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण 2009 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी मौसम संबंधी उपविभाग में न्यून वर्षा की बहुत दुर्लभ आवृत्ति और 15 वर्ष में एक बार हो सकती है? तो यह घटना कहाँ हो सकती है? असम में। निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने ब्रिटिश भारत के लाहौर में जॉन सॉन्डर्स नामक एक पुलिस अधिकारी की गोली मारकर हत्या कर दिए थे? तो भगत सिंह और शिवराम शिवराम राजगुरु। स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह और शिवराम राजगुरु ने ब्रिटिश भारत के लाहौर में जॉन सॉन्डर्स नामक एक पुलिस अधिकारी को गोली मारकर हत्या कर दिए थे। उन्हें इस इस वजह से आंदोलन अदालत ने आदेश दिया कि उन्हें 23 मार्च 1931 को फांसी दिया जाए। 23 मार्च को भगत सिंह, सुखदेव सिंह और शिवराम राजगुरु की फांसी का दिन था, जिसे हर साल भारतवर्ष में शहीद शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में अंतरिक्ष में पहली बार युद्ध अभ्यास, अंतरिक्ष में युद्ध अभ्यास मिशन विक्टस हेज आयोजित करने की घोषणा किस देश ने की है? तो यूएसए ने। किसने किया है दोस्तों? यूएसए ने।
देखिए, पाँच लड़के एक पंक्ति में बैठे हुए हैं, ए बी के दाएँ हैं। पाँच पंक्ति में, सॉरी, एक पंक्ति में पाँच व्यक्ति बैठे हुए हैं, ए बी के दाएँ हैं, ए बी के दाएँ हैं, ई बी के बाएँ हैं, परंतु सी के दाएँ नहीं है। यदि ए डी के बाएँ तो बीच में कौन बैठा है? जैसे मान लीजिए ए रखा जाए तो ए के, ए बी के दाएँ हैं, बी के दाएँ, तो मतलब बी यहाँ हो सकता है। ई बी के बाएँ हैं, ई जो है बी के बाएँ हैं, तो बाएँ कौन साइड होगा? तो इसका बाएँ ई इधर होगा, परंतु सी के दाएँ नहीं है, परंतु सी के दाएँ नहीं है। ई है जो सी के दाएँ नहीं है, तो सी को अगर यहाँ देते हैं और ए डी के बाएँ हैं, डी के बाएँ, तो बाएँ इधर होगा और दाएँ इधर, तो डी यहाँ पे होगा, तो बीच में क्या होना होगा? बी। तो ऑप्शन नंबर कौन होगा दोस्तों? बी। नीचे एक एक प्रश्न और उसके बाद दो तर्क दिए गए हैं। आपको यह तय करना है कि निम्नलिखित तर्कों में से कौन से प्रश्न के संबंध में सही कथन सबल है। क्या बच्चों को समझदारी से इंटरनेट का इस्तेमाल करना सिखाया जाना चाहिए? हाँ, इस तरह से ज़िम्मेदारी से इंटरनेट का उपयोग करना सीख पाएँगे। नहीं, वे खुद से खोज करने पर बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें केवल तर्क नंबर एक पालन करता है। देखिएगा, निम्नलिखित विकल्पों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या क्या होगा? यहाँ है पाँच तीन नौ और लिखा है तीन सौ पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस और तीन को आगे लिख दिया था कितना बजा दिया? तीन सौ पैंतालीस। ठीक इसी पे दस छह के साठ और चार को आगे लिख दिया चार सौ साठ। तो अब का ना ग्यारह सते सतहत्तर, ग्यारह सते सतहत्तर और पांच को आगे लिख दिया पाँच सौ सतहत्तर। यहाँ पे क्या होगा? पाँच सौ सतहत्तर। Right answer option number B है। उस वन आरेख को चुनिए जो दिए गए वर्गों के बीच सही संबंध को दर्शाता है। पुरुष, पिता, इंजीनियर। देखिए, पुरुष, पुरुष के अंदर कौन आ जाएँगे? पिता। और कुछ पुरुष या पिता, कुछ पुरुष या पिता इंजीनियर होंगे, कुछ पुरुष या पिता क्या होंगे? सभी पिता पुरुष होंगे और तथा तो कुछ पिता और कुछ पुरुष इंजीनियर होंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर सी विकल्प सही होगा। यदि किसी घड़ी, यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय तीन बजकर पैंतालीस मिनट हो रहा है तो प्रतिबिंब समय क्या होगा? दोस्तों जब प्रतिबिंब निकालना है घड़ी में तो ग्यारह साठ में से घटा दीजिए, तो ग्यारह साठ में से घटाइए तो क्या होगा? पैंतालीस आठ पैंतालीस, क्या होगा? आठ, ऑप्शन नंबर ए। दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या क्या होगा? तो दी गई संख्या में लुप्त संख्या जो होगा वो तीन सौ तिरसठ होगा। पैटर्न इसका क्या है? एक सौ इक्कीस दो सौ बयालीस। देखिए सभी में एक सौ इक्कीस जोड़ा गया है, सभी में एक सौ इक्कीस जोड़ते गया, एक सौ इक्कीस जोड़ते गया, यहाँ पे एक सौ इक्कीस एक सौ बयालीस में जोड़िएगा कितना है? तीन सौ तिरसठ। उस विकल्प का चयन कीजिए जो दूसरे युग्म को पहले युग्म से समरूप बनाता है। अलेप्पी कायर डॉट केरल, तो, तो सेलम रेशम कहाँ का होगा? सेलम, देखिए अलेप्पी कायल केरल, अलेप्पी कायल या केरल का एक शहर है जो कायर के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? कायर के लिए प्रसिद्ध है। उसी प्रकार सेलम रेशम, सेलम सलेम नहीं, यहाँ पे सेलम नहीं होगा, सलेम होगा। सलेम तमिलनाडु का एक शहर है जो रेशम के लिए प्रसिद्ध है। अंत सही उत्तर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु होगा। क्या होगा? तमिलनाडु होगा। चार युग्मों में से तीन एक ही समूह के है, इनमें से कौन सा भिन्न है? तो देखिए इनमें से भिन्न संख्या होगा जो डी है, क्या है? डी। ये ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है। तस्वीर में एक महिला को इशारा करते हुए सोनिया ने कहा, वह मेरी दादी की इकलौती बहू, इकलौती बहू है। सोनिया उस महिला से किस प्रकार संबंधित है? देखिए अगर सोनिया की बात कहा जाए तो सोनिया ने एक फिगर को इशारा करते हुए कहा कि वो मेरी दादी के इकलौती बहू है, इकलौती बहू है, इकलौती बात है। सोनिया उस महिला से किसे? तो मेरे दादी की इकलौती बहू है, तो मतलब इसका बहू ये है तो इसकी मम्मी होगी, तो मम्मी का सोनिया कौन लगेगी? पुत्री, ऑप्शन नंबर सी।
उस विकल्प का चयन कीजिए जो दूसरे युग्म को पहले युग्म के समरूप बनाएगा। ग्रिगर मेंडल जीव विज्ञान, तो एंटोइन लेवोजियर यहाँ पे होगा, एंटोनी एंटोनी लेवोजियर किससे संबंधित है? तो एंटोनी लेवोजियर रसायन विज्ञान से संबंधित है। देखिए ग्रेगर मेंडल मतलब ग्रेगर मेंडल जीव विज्ञान, जीव विज्ञानी है, वह मटर के पौधों के लिए अपने कार्य के लिए प्रसिद्ध है। इसी पर एंटोनी लेवोजियर जो थे रसायन विज्ञान के जनक हैं, इन्होंने द्रव्यमान के संरक्षण का नियम दिया था, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ओवरहेड लाइन के लिए, ओवरहेड लाइन के इंसुलेटर के लिए सामान्यतः किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? तो पोर्सलिन का। किसका प्रयोग किया जाता है? पोर्सलिन का। अब यहां से टेक्निकल है, देखिए टेक्निकल आपका सबसे बेस्ट सही होना चाहिए दोस्तों। थ्री फेस प्रणाली में, थ्री फेस प्रणाली में क्या होता है? थ्री फेस प्रणाली में तीन तीन कुंडलियों में से उनमें तीन प्रेरित विद्युत वाहक वाला है जो सभी सापेक्ष के समान है, केवल इस बात को छोड़कर कि वे एक दूसरे से 120 डिग्री के समय कला के बाहर है। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी। प्रत्यावर्ती धारा एसी, प्रत्यावर्ती धारा एसी में जहां पीटी, वीटी और आईटी क्रमशः तात्क्षणिक शक्ति, वोल्टेज, धारा के मान किसी भी क्षण शक्ति को किसके द्वारा दर्शाया जाएगा? देखिए आप जानते हैं कि P बराबर वी आई होता है, यही फॉर्मूला ना, तो P बराबर क्या होता है? वी आई होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या हो जाएगा? PT बराबर V, VT गुने IT। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है? बी। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी। इनपुट में से घटाई गई हानियां और इनपुट का अनुपात ट्रांसफार्मर का कौन सा पैरामीटर बताता है? तो देखिए ट्रांसफार्मर की क्षमता जो होता है एन बराबर दोस्तों, एन बराबर इनपुट, इनपुट माइनस हानि, इनपुट माइनस हानि बटा इनपुट, बटा इनपुट क्या होगा? इनपुट। इसी प्रकार एन बराबर आउटपुट बटा आउटपुट प्लस बटा में हानि होगा। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर क्षमता बतलाता है। क्या बतलाता है? क्षमता, ट्रांसफार्मर की क्षमता। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी।
वितरण प्रणाली की एक महत्वपूर्ण आवश्यकता यह है कि उपभोक्ताओं के टर्मिनल पर जितना संभव हो उतना ही निम्न होनी चाहिए। तो वोल्टेज भिन्नताएँ क्या होना चाहिए? वोल्टेज भिन्नताएँ। फिलामेंट बनाने के लिए टंगस्टन का उपयोग क्यों किया जाता है? फिलामेंट बनाने के लिए टंगस्टन का उपयोग इसलिए किया जाता है, इसका गलनांक अति उच्च होता है। फिलामेंट बनाने के लिए टंगस्टन का उपयोग इसके लिए अति उच्च गलनांक के कारण किया जाता है। टंगस्टन का गलनांक चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। दिए गए परिपथ का अध्ययन करके बिंदुओं P और Q के बीच समतुल्य प्रतिरोध ज्ञात करें। दोस्तों देखिए, आपको बता रहे हैं, समझिए, छह और तीन आपस में समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है। छह और तीन आपस में कौन सा क्रम में जुड़ा हुआ है? समांतर क्रम में। तो जब यहाँ से हल करोगे तो दो गो समांतर क्रम में रहता है, तो छह गुने तीन बटा छह प्लस तीन, तो छतरी अठारह बटा नौ, यहाँ से कितना आया? दो, यहाँ से कितना आया? दो। अब यहाँ दो बन गया तो ये दोनों क्या हो जाएगा? श्रेणी क्रम है, समझिएगा, ये दोनों समांतर क्रम है, तो यहाँ से दो आया तो ये दोनों क्या होने? श्रेणी क्रम। अब ये भी दोनों समांतर क्रम में है, ये हो दोनों कौन सा क्रम में है? समांतर क्रम में। तो ये दोनों को निकाल लीजिए, तो आठ गुने आठ बटा आठ प्लस आठ, तो क्या हो जाएगा? आठ, सॉरी, आठ गुने आठ प्लस आठ प्लस आठ, तो आठ ही आठ ही चौसठ और सोलह, तो यहाँ से क्या आएगा? चार ओम आएगा। क्या आएगा? चार ओम आएगा। अब देखिए दोस्तों, ये टू ओम हो गया, ये चार ओम हो गया, ये पूरा मिलके कितना हो गया? चार ओम हो गया। तो ये दोनों श्रेणी क्रम और ये तीनों श्रेणी क्रम में हुआ, तो इस श्रेणी में छह दो, छह दो आठ और आठ दो दस, और यहाँ से कितना हुआ? ये चार चार, तो ये भी श्रेणी क्रम में, तो इधर आठ हुआ और इधर कितना हुआ? दस। अब बाकी जो बचा वो दोनों बच गया समांतर क्रम में। दोस्तों जब यहाँ से एक निकला, यहाँ से एक निकला, तो यहाँ से टोटल कितना लिखना? दस ओम नहीं मिला। और यहाँ से टोटल यहाँ पे सॉरी ये चार ओम था और चार ओम, तो इस श्रेणी क्रम में आठ ओम हो गया। अब दोनों को समांतर क्रम में, दोस्तों हम आपको बताए थे कि दो को जब समांतर क्रम में होता है तो आर वन गुने are to बटा R one plus R two का यूज करके प्रयोग बनाया जाता है। तो पहले इसी प्रकार इस फार्मूला पे हमने बनाए बनाए हैं। तो फिर से आपको बताते हैं, ये दोनों समांतर क्रम में है, इसको हल कीजिएगा दो ओम आएगा, इसको ओम हल कीजिएगा आठ ओम आएगा, सोलह चौको चौसठ नहीं चार ओम आएगा, सॉरी चार ओम आएगा। अब ये दोनों देखिए यहाँ से और यहाँ से ये दोनों कौन सा क्रम बना लिया? श्रेणी क्रम। तो जब श्रेणी क्रम में सीधा जुड़ता है तो चार चार कितना हो गया? आठ। और पूरा ही लाइन जो है ऐसे है ना, ये पूरा ही श्रेणीय क्रम को दर्शाएगा।
अगर ये लाइन कितनों टेढ़ कर लीजिए, लाइन टूटा नहीं है तो श्रेणीय क्रम में है, लेकिन इसके सापेक्ष ई लाइन जो है ये समांतर क्रम में हो गया, तो इसका राइट आंसर होगा। अब यहां से कि कितना था, दस और आठ, तो वहां से हल करेंगे तो मुझे मिलेगा छह ओम। क्या मिलेगा? छह ओम मिल जाएगा। अब बोलिए छह ओम कैसे मिलेगा, सॉरी, तो उसे हल किया गया। नहीं समझ में आया तो इसका वीडियो हम आपको न्यूमेरिकल के लिए बनाए हैं, उसको देख लीजिएगा आप। देखिए डीसी मोटर के मामले में मुख्य फ्लक्स होता है, डीसी मोटर के मामले में मुख्य फ्लक्स जो होता है, डीसी मोटर के संबंध में मुख्य फ्लक्स अस्थायी चुंबक द्वारा उत्पन्न किया जाता है, अस्थायी चुंबक द्वारा उत्पन्न किया जाता है। अस्थायी चुंबक द्वारा चुंबकीय क्षेत्र केवल छोटे मोटरों में प्रयुक्त किया जाता है। अस्थायी चुंबक द्वारा चुंबकीय क्षेत्र केवल छोटे मोटरों में प्रयुक्त किया जाता है, जबकि बड़े मशीनों हेतु इलेक्ट्रोमैग्नेट का उपयोग किया जाता है। बड़े मोटरों के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इलेक्ट्रोमैग्नेट का उपयोग किया जाता है। निम्न में निम्न में से कौन सा सर्किट में डाले गए एलिमेंट का एक टुकड़ा है जो तब पिघलता है जब इसे होकर अत्यधिक धारा प्रवाहित किया जाता है? तो फ्यूज। क्या होता है? फ्यूज। इंडक्शन मोटर के संदर्भ में स्लिप एस के फार्मूला क्या होता है सर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो स्लिप एस बराबर फार्मूला होता है, एस बराबर फार्मूला होता है एन एस माइनस एन बटा एन एस गुने सौ। क्या होता है? गुने सौ। स्लिप को याद रखिएगा। जहां एन एस क्या है? तुलकाली गति है, एन रोटर की संख्या, एन क्या है? रोटर की संख्या। तो ऑप्शन नंबर कौन सा में है? डी में है ना, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी। देखिएगा उनसठ देखिएगा, यदि हम विशुद्ध रूप से यदि हम विशुद्ध रूप से धारिता परिपथ में आवृत्ति बढ़ाते हैं तो संधारित्र द्वारा प्रदत्त प्रतिघात का मान क्या होगा? तो घटेगा। क्या होगा दोस्तों? घटेगा। यदि हम विशुद्ध रूप से धारिता परिपथ में आवृत्ति बढ़ाते हैं तो संधारित्र द्वारा प्रदत्त प्रतिघात का मान घटेगा।
स्टैपिंग की मोटाई जितनी कम होगी ट्रांसफार्मर में उतने ही कम होगी क्या? तब भाबर धारा क्या कम होगा दोस्तों? तो भाबर ईडी करंट कम होगा। चुंबकीय विभव राशि होती है कैसा? चुंबकीय विभव कैसा राशि है? तो चुंबकीय विभव एक अदिश राशि है। चुंबकीय विभव एक अदिश राशि है। देखिए एक न्यूमेरिकल आया है, एक चार पोल की DC motor lap connected armature winding है, प्रति पोल फ्लक्स 30 मिली वेबर है, आर्मेचर चालकों की संख्या 206 है। जब इसे 230 वोल्ट की डीसी आपूर्ति से जोड़ा जाता है तब यह 40 एम्पियर की आर्मेचर धारा आकर्षित करता है। आर्मेचर प्रतिरोध इतना मानते हुए मोटर की गति ज्ञात कीजिए। तो देखिए मोटर की गति होगा 2000 आरपीएम, कितना होगा? 2000 आरपीएम। इंडक्शन मोटर के संदर्भ में जब रोटर स्थिर होता है, जब रोटर स्थिर होता है तो घूरी द्वारा, घूर्णी द्वारा, घूर्णी, घूर्णी सॉरी घूर्णी धारा की आपूर्ति आपूर्ति आवृत्ति के समान होती है, लेकिन जब रोटर घूमने लगता है तो आवृत्ति निम्न में किस पर निर्भर करता है? तो सापेक्ष गति या स्लिप गति पर निर्भर करता है। इंडक्शन मोटर के संदर्भ में जब रोटर स्थिर होता है तो घूर्णी धारा की आवृत्ति आपूर्ति आवृत्ति के समान होती है, लेकिन जब रोटर घूमने लगता है तो आवृत्ति सापेक्ष गति या स्लिप गति पर निर्भर करता है। किसी परिपथ वियोजक में वह क्षणिक वोल्टेज होता है जो आर्किक पीरियड के दौरान शून्य धारा या उसके निकट कनेक्टेड पर दिखाता है, वो क्या होता है दोस्तों? तो होता है स्ट्राइकिंग, स्ट्राइकिंग वोल्टेज। दिए गए आरेख का अध्ययन करें और एक्स और वाई के बीच प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। प्रतिरोध के सभी मान ओम में निकालना है। तो पांच दशमलव चार सौ चौबीस ओम होगा, याद रखिएगा। इलेक्ट्रिक जनरेटर किस सिद्धांत पे कार्य करता है? क्या आप नहीं जानते हैं? इलेक्ट्रिक जनरेटर हमारे फैराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है।
फैराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के सिद्धांत पे कार्य करता है। विद्युत शक्ति पारेषण पारेषण के लिए प्रयुक्त चालक की सामग्री में निम्न में से कौन सा गुणधर्म नहीं होना चाहिए? विद्युत शक्ति के पारेषण के लिए प्रयुक्त चालक की सामग्री में निम्न में से कौन सा गुणधर्म नहीं होना चाहिए? तो उच्च प्रसार गुणांक नहीं होना चाहिए। बाकी विद्युत शक्ति के पारेषण के लिए चालक की सामग्री में उच्च विद्युत चालकता, निम्न आपेक्षिक घनत्व, उच्च तनत्व समर्थ होता है। केबल में प्रयुक्त विद्युत रोधी पदार्थ की मुख्य आवश्यकता क्या है? तो उच्च परावैद्युत सामर्थ्य। अल्टरनेटर स्टेटर फ्रेम के निर्माण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो बाहरी फ्रेम चुंबकीय फ्लक्स का वहन करना। उस विकल्प का चयन करे जो दिए गए सादृश्य को पूरा करे। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है तो चालकता का क्या होता है? सीमेंस प्रति मीटर। ट्रांसफार्मर के बारे में निम्न में से क्या गलत है? तो यह आवृत्ति के मामूली परिवर्तन के साथ शक्ति स्थानांतरित करता है, यह गलत है। किसी धात्विक चालक का प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होता है। किसी धात्विक चालक प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होता है तो सामग्री अनुप्रस्थ काट की सॉरी क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। आर समानुपाती वन बटा ए। ट्रांसफार्मर में होने वाली ट्रांसफार्मर में होने वाली हानि को आगे के शैथिल हानि और भब्बर हानि में विभाजित करता है, वो क्या होता है? लौ हानि। क्या होता है? लौ हानि। संयोजन की योजना के अनुसार, संयोजन की योजना के अनुसार, संयोजन की योजना के अनुसार निम्न में से कौन सी वितरण प्रणाली के अंतर्गत वर्गीकृत नहीं की जाती है? तो अनुक्रमिक प्रणाली अनुक्रमिक प्रणाली। देखिए, दिए गए आरेख का अध्ययन करें और 50 वोल्ट बैटरी से होकर प्रवाहित होने वाली धारा ज्ञात कीजिए। देखिए, धारा ज्ञात करना है तो आपको पता है कि V बराबर क्या होता है? I R होता है। तो आपको R माना मालूम होना चाहिए और V तो V तो दिया है 50 वोल्ट। तो देखिए, ये तीनों जो है ना वो समांतर क्रम में जुड़ा हुआ है दोस्तों।
ये तीनों जो जुटा हुआ है वो समांतर क्रम में जुटा हुआ है। तो सबसे पहले आपको समांतर क्रम को हल करना होगा। तो वन बटा आर पी बराबर वन बटा तीन प्लस वन बटा तीन प्लस वन बटा तीन, यहाँ से हल कीजिएगा तो वन बटा आर पी बराबर आएगा तीन बटा तीन बराबर वन ओम। कितना आएगा? वन ओम। तो यहाँ से वन हुआ, अब यहाँ से टोटल कितना हो जाएगा? वन ओम, वन वन। तो कुल कितना हो जाएगा? दस ओम। कितना हो जाएगा? नौ एक दस, श्रेणी क्रम बन जाएगा दस ओम। अब आपको वोल्टेज ज्ञात का है, धारा ज्ञात करना है तो V बराबर क्या होता है? I R. तो I बराबर क्या होगा? V बटा आर। तो पचास बटा दस, पाँच एम्पियर, ऑप्शन नंबर ए। आधुनिक कोयले से चलने वाली थर्मल स्टेशन में राख की बड़ी मात्रा को यह सुनिश्चित करने के बाद निस्तारित करना पड़ता है कि राख को अधिकतम संभव सीमा तक निकाला जाए। इससे पहले कि बॉयलर से फ्लू गैस को उपयोग करके अंततः वायुमंडल में पहुँच जाए। तो होता है स्थिर वैद्युत अवक्षेप, अवक्षेपक, ऑप्शन नंबर बी होगा। देखिए डिस्कशन करने के लिए कम से कम एक से डेढ़ घंटा होना चाहिए, लेकिन आप कम समय में चाहते हैं दोस्तों, इसलिए स्पीड में हम लोग भागते हैं। एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर की बाइंडिंग बारह पोल है और 50 हर्ट्ज की प्रणाली से आपूर्ति दी जा रही है, तो तुल्यकालिक गति की गणना कीजिए। देखिए ऐसा नहीं तो न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल सब सोल्व हो जाता है क्योंकि हम खुद लोग फिजिक्स का टीचर, वो भी ट्वेल्थ का। देखिए यहाँ पे P बराबर दिया है दोस्तों बारह और F बराबर दिया है पचास हर्ट्ज, ठीक है। एन एस पूछ रहा है, आपका एक फार्मूला बताए थे एन एस बराबर, एन एस बराबर एक फार्मूला होता है 120 एफ बटा पी, यही ना होता है। आपको बताए थे एन एस बराबर 120 एफ बटा पी, पी पोलो की संख्या, एफ आवृत्ति, एन एस है तुल्यकालिक गति की गणना करें। तो यहाँ पे जब रखिएगा आप तो 500 आरपीएम आएगा। कितना आएगा? 500 आरपीएम आएगा। वैद्युत जनित्र की संरचना, वैद्युत जनित्र की संरचना के मामले में योक का कार्य प्रदान करना होता है। ऑप्शन नंबर पोल्स के यांत्रिक के लिए mechanical support for the poles.
एक चालक होता है जो किसी सब स्टेशन को उस क्षेत्र से संयोजित करता है जहाँ शक्ति वितरित करनी होती है, तो होता है फीडर। क्या होता है? फीडर। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी। निम्न में से किस प्रकार के मोटर में रोटर बार स्वयं पर अस्थायी रूप से शॉर्ट सर्किट होती है? तो वो होता है स्क्वायरल केज रोटर। क्या होता है? Squirrel rotor. यदि तीन प्रतिरोधक प्रतिरोधक R1, R2 और R3 श्रेणी क्रम में जुड़े तो धारा क्या होगा? दोस्तों तीन प्रतिरोधक R1 और श्रेणी क्रम में जुड़ा हो तो सभी तीनों प्रतिरोधों में धारा समान बहेगा। क्या बढ़ेगा? धारा समान बहेगी। चार पोल लैम्प बाउंड वाले डीसी जनरेटर में प्रति पोल सी उपयोगी फ्लक्स जीरो दशमलव जीरो पांच वेबर है। जब यह प्राइम मूवर की सहायता से 500 आरपीएम की गति पर चलता है तो उत्पन्न विद्युत वाहक बल ज्ञात करें। आर्मेचर में 400 चालक है तो विद्युत वाहक बल की गणना करने पर आएगा एक सौ छियासठ दशमलव सड़सठ वोल्ट। अल्टरनेटर में टरबाइन चालित अल्टरनेटर में निम्न में से किस के रोटर का उपयोग किया जाता है जो बहुत तेज गति से चलता है? तो होता है smooth spherical type rotor. Alternator के निर्माण के संदर्भ में हंटिंग की रोकथाम किसके उपयोगी के लिए किया जाता है? तो डंपर के लिए, डंपर के लिए। अल्टरनेटर के निर्माण के संदर्भ में हंटिंग का प्रयोग किया जाता है। डंपर की, सॉरी, हंटिंग की रोकथाम के लिए डंपर का प्रयोग करते हैं। हंटिंग के रोकथाम के लिए किसका प्रयोग करते हैं? डंपर का। ओम के नियमानुसार जब किसको स्थिर रखा जाता है? जब धारा चालक के सिरों के विभवांतर के समानुपाती होता है, तो हमें लगता है इसका राइट आंसर प्रतिरोध होगा। किसको समानुपाती रखा जाता है? क्योंकि V समानुपाती I होता है, इसलिए V बराबर R लेते हैं तो R क्या होता है? कोस्टेंट होता है।
मैग्नीन मैग्नीन के तार के एक टुकड़े वन दशमलव फाइव ओम प्रतिरोध है। यदि लेड का विशिष्ट प्रतिरोध मैग्नीज के विशिष्ट प्रतिरोध का 20 गुना है तो उसके एक तिहाई लंबाई और एक तिहाई व्यास वाले लेड तार का प्रतिरोध क्या होगा? दोस्तों आपको फॉर्मूला याद होगा, आर बराबर रो एल बाई ए होता है, याद है कि नहीं है? इसी से एक फॉर्मूला आपको बताते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पे दो गो प्रतिरोध दिया हुआ है, समझ गए? तो यहाँ से हल कीजिएगा, थोड़ा लंबा जाएगा इसलिए छोड़ देते हैं। नब्बे ओम होगा, क्या होगा? वैद्युत रूप से प्रत्यावर्तक या एसी जनित्र के समान होती है। प्रत्यावर्तक या एसी जनित्र किसके समान होती है दोस्तों? तो तुलकाली मोटर के समान होता है। दो प्रकार के रोटर, दो प्रकार के रोटर में प्रत्यावर्तक प्रत्यावर्तक दो प्रकार के रोटर में सैलिएंट पोल पाइप और स्मूथ सिलिंडर टाइप के उपयोग परावर्तक में किया जाता है। किसमें किया जाता है? परावर्तक में किया जाता है। प्रदाय का अमाप मतलब फीडर का साइज निम्न में किस पर निर्भर करता है? तो पावर फैक्टर पे निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है? पावर फैक्टर पे निर्भर करता है, जो है शक्ति गुणांक। क्या है? शक्ति गुणांक। केबल में आवरण का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? तो केबल में आवरण का प्रयोग किया जाता है केबल में नमी के प्रवेश को रोकने के लिए, to provide proper insulation, cable में नमी के प्रवेश के रोकने के लिए। ऑप्शन नंबर सी होगा। घरेलू विद्युत वायरिंग में लाइट लोड किससे अधिक नहीं होना चाहिए? तो 800 वाट से अधिक नहीं होना चाहिए दोस्तों, 800 वाट से अधिक नहीं होना चाहिए। इंडस्ट्रियल वायरिंग में कौन सा वायर अनावृत रखा जाता है और उपकरण फ्रेम को जोड़ा जाता है? जब इंडस्ट्रियल वायरिंग किया जाता है तो वायर का अनावृत रखा जाता है और उपकरण के फ्रेम में कौन जोड़ा जाता है? तो ग्राउंड वायर अनावृत रखा जाता है। I triple E के अनुसार कंट्रोल पैनल के लिए इस्तेमाल होने वाले मेन अर्थिंग लीड का न्यूनतम आकार दिए गए विकल्पों में किससे कम होनी चाहिए? देखिए I triple E उन्नीस सौ अंठानवे में लाया गया था।
तो इसका राइट आंसर जो होगा बारह एसबीजी कॉपर या जीआई वायर। घर में प्रयुक्त सामान्य इलेक्ट्रॉनिक फैन नियामक में मुख्य घटक होते हैं तो होता है ट्रायड एवं डायोड, ट्रायड एवं डायोड, ट्रायड एवं डायोड। घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति होती है, घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति जो होती है वो 100 से 600 वाट तक होती है। घरेलू मिक्सर की निर्धारित शक्ति 100 से 100, 100 से 600 वाट तक तथा 3000 से 12000 आरपीएम इतना स्पीड तक यह घूर सकती है। और इसमें सिर्फ यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग किया जाता है। एकल फेज मोटर्स में स्थापित की जाने वाले बाइंडिंग प्रकार क्या होती है? तो इसमें संकेंद्रीय होता है। क्या होता है? संकेंद्रीय। यदि पोल्स की संख्या चार और खांचे की संख्या चौबीस है तो पोल पिच का मान क्या होगा? दोस्तों पोल पिच का एक फॉर्मूला होता है, लिखिएगा, पोल पिच का एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, पोल पिच का एक फॉर्मूला होता है, खांचे की संख्या, खांचे की संख्या गुने नहीं बटा बटा पोल की संख्या, पोल की संख्या, तो क्या होगा? चौबीस बटा चार कितना होगा? छह, तो छह खांचा होगा। क्या होगा? छह खांचा। यदि किसी मोटर की बाइंडिंग में, यदि किसी मोटर की बाइंडिंग में एक समूह की सभी कुंडलियां एक ही, एक ही हो तो वह क्या कहलाती है? तो बाइंडिंग संकेंद्रित हो जाए कहलाता है, संकेंद्रित बाइंडिंग कहलाता है। भारत में पूर्वी तट पर कौन से बंदरगाह स्थित है? तो भारत में पूर्वी तट पे पा, पारादीप और हल्दिया बंदरगाह स्थित है। पारादीप और हल्दिया बंदरगाह स्थित है। निम्नलिखित में किस संगठन में अर्जुन एमबीटी एमकेआईए युद्धक का टैंक विकसित किया गया था? तो डीआरडीओ। किसके द्वारा? डीआरडीओ। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था दोस्तों। तो होप आपको ये वीडियो कितना सही हुआ इस, इस सेट में बताइएगा कमेंट करके।